टीवी सीरियल YRKKH में मेकर्स एक धांसू ट्विस्ट लेकर आ गए हैं। अरमान और अभीरा की जिंदगी में धीरे धीरे सब कुछ ठीक हो रहा था, लेकिन मेकर्स ने शो में रोहित की एंट्री करवा दी है। रोहित काफी दिनों से गायब था। कुछ समय पहले सीरियल में दिखाया गया था कि रोहित का एक्सीडेंट हो जाता है और परिवार के लोग उसे मरा हुआ मान लेते हैं, लेकिन अब सीरियल में रोहित की वापसी हो गई है। लेटेस्ट एपिसोड में देखने के लिए मिलेगा कि रोहित धमाकेदार अंदाज में आता है। शो में रोहित के आने पर फैंस के रिएक्शन भी आने शुरू हो गए हैं। आइए आपको दिखाते हैं। दरअसल YRKKH के लेटेस्ट एपिसोड में दिखाया जाएगा कि दादी सा की हार्ट अटैक की खबर सुनकर रोहित खुद को रोक नहीं पाता है और वह फेस कवर करके अस्पताल में मिलने आ जाता है। रोहित का फेस अभी तक नहीं दिखाया गया है, लेकिन उसकी आंखों में गुस्सा साफ नजर आ रहा है। वह किसी से मिलता नहीं है, लेकिन घर वालों को देखकर अपने हाथ की मुट्ठी जरूर बना लेता है। रोहित की आंखें देख शो के फैंस ने उन्हें विलेन का टैग दिया है। लोगों का मानना है कि अब रोहित अरमान रूही से अपना बदला लेने आया है। कई लोगों का यह भी मानना है कि अगर रोहित रूही के साथ अरमान से भी नफरत करता है तो भी ठीक है। लोग इस पर भर भर कर अपनी राय दे रहे हैं। एक ने लिखा, अगर रोहित पोद्दारों के खिलाफ हो जाता है तो मैं उसे दोष नहीं दूंगी, क्योंकि अगर मेरा परिवार मेरे लापता होने के कुछ ही दिनों के बाद सारा नाच गाना कर रहा होता तो वह मेरी खलनायक का मूल कहानी भी होती। वह एक ने लिखा, अब मुझे यह मत कहना कि रोहित निगेटिव है, उसकी एंट्री बहुत ही संदिग्ध है और उसे दादी सा के बारे में कैसे पता चला, माधव के लिए भी नहीं आया था, उसका बहुत अच्छा रिप्लेसमेंट हो गया। वह एक ने लिखा, जिस तरह से रोहित ने एंट्री किया उसके अनुसार मुझे लग रहा है कि वह हर किसी के साथ नकारात्मक होगा, क्योंकि उन्होंने अरमान और रूही के रिश्ते को सामान्य रूप से स्वीकार किया है। वह केवल अभीरा के साथ पॉजिटिव होगा और यहाँ तक कि अरमान भी उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, क्योंकि उसने शुरू से ही इस मामले को स्वीकार कर लिया है, लेकिन एक्सीडेंट ने सारे प्लान को बदल दिया। वह एक ने लिखा, हे भगवान, वो रोहित को एक नकारात्मक किरदार में तो नहीं बनाने जा रहे हैं। उसकी एंट्री में पूरी तरह से विलन की झलक थी और उसने डर पैदा कर दिया था। हे भगवान, वह सूरज का चमकता किरण था, कृपया उसे वैसे ही बनाए रखना। सीरियल YRKKH में रोहित के रोल में सबसे पहले शिवम खजूरिया नजर आए थे। शो में रोहित के रोल में उन्हें काफ़ी पसंद किया गया था और हर किसी को लग रहा था कि शिवम फिर से रोहित के रोल में नजर आएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। एक्टर रोमित राज ने शिवम खजूरिया को रिप्लेस कर दिया है। अब शो में रोहित के रोल में रोमित की एंट्री हुई है। एक्टर का चेहरा मेकर्स ने प्रोमो के जरिए रिवील किया था। बता दें कि रोमिल सीरियल बातें कुछ अनकही सी में गर्विता साधवानी के अपोजिट नजर आए थे। अब YRKH में दोनों साथ नजर आएंगे। इस स्टोरी पर आपका क्या कहना है कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV entertainment.